हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 33 वीडियो है और पार्ट 33 वीडियो में विविध प्रश्नावली 1L पे है और हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 देखने वाले हैं। कह रहा है दो फलनों एफ नेचुरल टू इंटीजर और यहाँ फंक्शन जी जो है वह क्या है, इंटीजर टू इंटीजर के उदाहरण देने हैं जो इस प्रकार हो कि जी ऑफ एफ एकाकी हो परंतु जी एकाकी नहीं हो। हम उदाहरण देने हैं। हम लोग मान लेते हैं कि function f natural to integer कैसे डिफाइन हो, f x equal to two x तथा दूसरा function g z to z किस तरह से डिफाइन हो, g x equal to x square, ठीक है, पर परिभाषित है। देख लीजिए, अगर मैं यहाँ पे अगर बात करूं तो हमें देखना होगा जी ऑफ एफ परिभाषित कब होगा, जब रेंज ऑफ फंक्शन एफ, तो फंक्शन एफ का रेंज इससे मिलेगा, सबसेट होगा इसके जी के डोमेन से, ठीक है। तो देख रहे हैं ये भी यहाँ इसका रेंज वाले एलिमेंट भी पूर्णांक से ही मिलेंगे और इसके डोमेन वाले एलिमेंट भी पूर्णांक से मिलेंगे। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि जी ऑफ एफ कैसे, जी ऑफ एफ परिभाषित होगा, परिभाषित होगा और कैसे परिभाषित होगा, तो आप कह सकते हैं इस एफ का डोमेन लेना होगा और जी का को डोमेन लेना होगा, परिभाषित होगा, ठीक है, इतना पे परिभाषित होगा ना जी। चलिए अब हम लोग बात करते हैं जी ऑफ एफ के एकाकी होने की। अगर मैं जी ऑफ एफ एक्स निकालूं तो वह जी एफ एक्स के बराबर होगा। चलिए एफ एक्स का वैल्यू क्या है, यहाँ टू एक्स है, तो यहाँ टू एक्स रख देते हैं। अब फंक्शन जी में एक्स की जगह रख देना होगा टू एक्स, तो क्या आ जाएगा टू एक्स का होल स्क्वायर, यानी कि आ जाएगा यहाँ से four x square, four x square. तो चलिए अब एक एकी के लिए कर लेते हैं, जी ऑफ एफ एक एकी है, इसकी जांच कर लेते हैं। तो हम लोग लेते हैं g of f x one equal to g of f x two, और for all x one x two किससे बिलोंग करेगा, तो जी ऑफ एफ के डोमेन से, यानी एन से, नेचुरल नंबर से। तो नेचुरल नंबर के लिए यहाँ पे रखेंगे तो हो जाएगा फोर एक्स वन का स्क्वायर और इधर हो जाएगा फोर एक्स टू का स्क्वायर। तो नेचुरल नंबर के लिए हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं चार से चार काट के एक्स वन का स्क्वायर बराबर में एक्स टू स्क्वायर। तो नेचुरल नंबर के लिए यहाँ से एक्स वन एक्स टू के बराबर हो जाएगा ना, इसलिए यहाँ पे लिख सकते हैं कि जी ऑफ एफ एक एक ही है।
तो जी ऑफ एफ एकाएकी हो गया, लेकिन जी एकाएकी नहीं है ये दिखाना है। चलिए फंक्शन जी की बात करते हैं, जी की एकाएकी होने या नहीं होने की बात करते हैं। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ जी एक्स वन बराबर में g x two for all x one x two belongs to किससे, तो इसके डोमेन से, फंक्शन जी के डोमेन यानी कि इंटीजर से। तो उसमें रखेंगे तो हो जाएगा एक्स वन का स्क्वायर बराबर में एक्स टू का स्क्वायर, लेकिन इंटीजर के लिए एक्स वन एक्स टू के बराबर नहीं होगा, क्योंकि अगर मैं वन के स्क्वायर की बात करूँ तो भी वन ही आएगा और माइनस वन के स्क्वायर की बात करूँ तब भी वन ही आएगा। तो एक्स वन एक्स टू के बराबर तो नहीं ना होगा यहाँ पे, इसलिए जी एकाएकी नहीं है। तो हमने एग्जाम्पल ऐसा दे दिया कि जी ऑफ एक एकाएकी हो जाए लेकिन जी एकाएकी नहीं हो रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, पिछले क्वेश्चन ऐसा है कि दो फलन एफ नेचुरल टू नेचुरल तथा जी नेचुरल टू नेचुरल से के उदाहरण दीजिए जो इस प्रकार हो कि जी ऑफ एफ आच्छादक हो किंतु एफ आच्छादक नहीं है। चलिए देख लेते हैं, हम लोग यहाँ मान लेते हैं कि माना एफ नेचुरल टू नेचुरल कैसे डिफाइन हो, एफ एक्स बराबर में टू एक्स प्लस थ्री ले लेते हैं, ठीक है, तथा तथा दूसरा फंक्शन हमें जी लेना होगा, वो भी नेचुरल टू नेचुरल पे इस तरह से डिफाइन है, नेचुरल से नेचुरल पे इस प्रकार डिफाइन है कि यहाँ पे हमारे पास जी एक्स बराबर में है आपका एक्स माइनस थ्री बाई में two, x minus three by में टू द्वारा परिभाषित है, ठीक है। ये हमारे पास दो फलन है, तो हमें क्या दिखाना है कि जी ऑफ एफ आच्छादक है लेकिन एफ आच्छादक नहीं है। चलिए तो जी ऑफ एफ पहले निकालते हैं, तो जी ऑफ एफ किस पे परिभाषित होगा, दोनों नेचुरल टू नेचुरल है तो ये भी नेचुरल टू नेचुरल पर परिभाषित होगा, इसमें भी परिभाषित होगा नेचुरल टू नेचुरल पे। और क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि g of f x equal to g f x, और एफ एक्स का वैल्यू यहाँ पे रखेंगे तो आ जाएगा टू एक्स प्लस थ्री, और फंक्शन जी में एक्स की जगह ये रख देंगे तो टू एक्स प्लस थ्री और फिर यहाँ माइनस थ्री है और बटा में टू है, थ्री से थ्री कट गया, two x by two, two से टू कट गया, आपका एक्स बच गया। तो यहाँ पे जी ऑफ एफ एक्स किसके बराबर हो गया, एक्स के बराबर हो गया। चलिए तो इसके आच्छादक की बात करें तो यहाँ पे मैं हम लोग मान लेंगे मान लेंगे यहाँ पर कि y बराबर है जी ऑफ एफ एक्स, यानी कि y बराबर x, यानी कि x किसके बराबर हो गया, y के। तो यह यह नेचुरल नंबर होगा जब जब हम लोग यहाँ कह सकते हैं कि y belongs to natural, y के नेचुरल नंबर होने से x का भी तो x भी तो आपका नेचुरल नंबर हो जाएगा ना जी, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि सहप्रांत सहप्रांत n के सभी अवयवों का सभी अवयवों का पूर्व प्रतिबिंब पूर्व प्रतिबिंब प्रांत एन में है, तो इसलिए आपका क्या हो गया, जी ऑफ एफ आच्छादक है, आच्छादक हो गया। अच्छा, हमें दिखाना है कि एफ आच्छादक नहीं है, एफ आच्छादक नहीं है। चलिए, तो एफ आच्छादक नहीं है तो एफ के आच्छादक होने की बात कर लेते हैं, है कि नहीं इसके लिए। तो मैं मान लूंगा, माना y बराबर में एफ एक्स, या कुछ और भी मान सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, y बराबर एफ एक्स मान लिए यहाँ पे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, या वाई वन मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं इससे भी। चलिए, तो एफ एक्स का वैल्यू क्या था, टू एक्स प्लस थ्री था, तो यहाँ से x का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो यहाँ x का वैल्यू आएगा वाई वन माइनस थ्री बटा में टू। तो यह नेचुरल नंबर से बिलोंग नहीं करेगा जब वाई वन बिलोंग्स टू क्या, तो यह वाई वन के जगह पे अगर मान लो यहाँ पे आप वन रख दो तो ये वन में से थ्री घटेगा, थ्री घटेगा तो माइनस टू बाई टू कट के माइनस हो जाएगा, जो कि नेचुरल नंबर नहीं है। टू रखने पे भी नहीं आएगा, थ्री रखने पे भी नहीं आएगा, फोर रखने पे भी नहीं आएगा, ये सब नंबर पे नहीं आ रहा है। तो देख रहे हैं इन सब के पूर्व प्रतिबिंब नहीं मिलेंगे, नहीं नेचुरल से नहीं बिलोंग कर रहा, तो कह सकते हैं कि सहप्रांत एन के अवयव एक दो तीन चार इन सब के पूर्व प्रतिबिंब पूर्व प्रतिबिंब प्रांत एन में नहीं है, इसलिए एफ आच्छादक नहीं है। फंक्शन फंक्शन एफ जो है आपका आच्छादक नहीं है, हमने यहाँ पे दिखा दिया। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, कह रहा है एक अरिक्त समुच्चय एक्स दिया हुआ है और कह रहा है पी एक्स जो एक्स के समस्त उपसमुच्चयों का समुच्चय है, यानी कि घात समुच्चय है, पर विचार कीजिए निम्नलिखित तरह से पी एक्स में एक संबंध आर परिभाषित कीजिए। पी एक्स में एक पी एक्स में उपसमुच्चयों ए और बी के लिए ए रिलेटेड है बी से कब, यदि और केवल यदि ए प्रॉपर सबसेट हो बी का। क्या आर पी एक्स में एक तुल्यता संबंध है? अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। तो मैं यहाँ मान लेता हूँ कि एक्स जो अरिक्त समुच्चय है उसमें एलिमेंट वन टू थ्री है, तो बताओ तो इसका घात समुच्चय क्या होगा। तो घात समुच्चय में कौन फाइव आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, और क्या आएगा, वन टू आएगा, टू थ्री आएगा, वन थ्री आएगा, ठीक है, फिर आपका वन टू थ्री आएगा।
यही ना होगा आपका। चलिए यही होगा आपका घात समुच्चय। अब देखिए एक रिलेशन आर कब डिफाइंड है, ए से पी एक्स, पी एक्स में ए और बी के लिए, उपसमुच्चय ए बी के लिए, यानी कि ये आपके उपसमुच्चय ए बी के लिए कैसे डिफाइन हो रहा है, जब ए प्रॉपर सबसेट है बी का, ए प्रॉपर सबसेट है बी का, यानी कि यह रिलेशन आर कैसे डिफाइन हो रहा है, relation R A related to B ये कब हो रहा है, ए रिलेटेड टू बी कब हो रहा है, जब A is the proper subset of B. हम यहाँ देख रहे हैं कि ये फाई प्रॉपर सबसेट है, इसका भी, इसका भी, इसका भी, इसका भी, हर एक का प्रॉपर सबसेट कहलाएगा, ठीक है। यानी कि यह इससे भी रिलेटेड होगा, इससे भी रिलेटेड होगा, इससे भी रिलेटेड होगा। अच्छा, वन वन रिलेटेड होगा किससे, वन थ्री के साथ, क्योंकि ये वन प्रॉपर सबसेट है वन टू का, वन थ्री का भी है और वन टू थ्री का भी है। तो क्या कभी हम लोग one proper subset to one लिख पाएंगे? नहीं ना लिख पाएंगे, कभी पॉसिबल ही नहीं है, ये नहीं होगा। तो जब ये नहीं होगा इसका मतलब कि वन वन एक दूसरे से रिलेटेड नहीं होगा, तो ये एक एक ही नहीं होगा, एक एक ही नहीं होगा, इसलिए ये क्या होगा, तुल्यता संबंध नहीं है। नहीं, क्या यह आर पी में तुल्यता संबंध है? तो नहीं है, क्योंकि ये आपका एक एक ही नहीं होगा, क्योंकि ये one one proper subset to one कभी लिख नहीं सकते हैं। समझ रहे हैं ना बात को? जो यहाँ से प्रॉपर सबसेट होंगे एक दूसरे के, उन्हीं को हम लोग उस रिलेशन आर में डिफाइन कर सकते हैं, बाकी सबको नहीं कर सकते हैं। तो एक एक ही होगा ही नहीं, तो ये खुद खुद का कोई सेट प्रॉपर सबसेट नहीं हो सकता। कह सकते हैं कि कोई कोई समुच्चय खुद का खुद का उचित उपसमुच्चय नहीं हो सकता है, इसलिए ये आपका आर जो है, आर आर आपका एक, एक आपका आर जो है स्वतुल्य नहीं होगा, समझ गए ना। इसलिए जब ये स्वतुल्य नहीं होगा तो इसलिए यह एक तुल्यता संबंध भी नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, किसी प्रदत्त अरिक्त समुच्चय x के लिए एक द्विआधारी संक्रिया स्टार कैसे स्टार कैसे डिफाइन है, P X cross P X to P X पर विचार करना है, जो ए ऑपरेशन बी कैसे डिफाइन है, दोनों के इंटरसेक्शन से, और ए बी एलिमेंट है किसका, पी एक्स का, यानी घात समुच्चय का, ठीक है। पी एक्स क्या है, एक्स का एक घात समुच्चय है। तो सिद्ध कीजिए कि इस संक्रिया का तत्सम x तथा संक्रिया स्टार के लिए पी एक्स में केवल एक्स व्युत्क्रमणीय अवयव है, ये हमें बताना है। चलिए तो पहले हम लोग यहाँ पे इसको समझाने के लिए और सरल सरल कर देते हैं। मान लेते हैं कि x जो अरिक्त समुच्चय है जिसमें अवयव एक दो तीन है। तो इसका घात समुच्चय क्या होगा, चलो बताओ। तो अभी मैंने बताया था फाइव होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, यही ना होगा, वन टू होगा, जितने इसके सबसेट हो सकते हैं। चलिए, और टू थ्री होगा, वन थ्री होगा और वन टू थ्री होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ जो ए ऑपरेशन बी क्या देख रहे हैं, वह है ए इंटरसेक्शन बी, दोनों का intersection for all A B belongs to P X, यानी इससे मिलेगा, ठीक है। तो अगर आप देखो इस फाई के साथ ऑपरेशन करेंगे समुच्चय इसका, ठीक है, इसी के ना एलिमेंट है जी। चलिए, तो इनका इंटरसेक्शन क्या आएगा, फाई आएगा, और फाई भी बिलोंग्स कर रहा है ना पी एक्स में, ठीक है। कोई भी आप लेके देख सकते हो, दो ले लो, ऑपरेशन कर दो किसके साथ, वन टू के साथ, तो दोनों का इंटरसेक्शन क्या आएगा, यानी कि टू ही आ जाएगा, और टू ये भी बिलोंग कर रहा है ना पी एक्स में, यहाँ पे है। तो यहाँ पे ये देख रहे हैं कि ये बाइनरी ऑपरेशन हो रहा है, बाइनरी ऑपरेशन हो रहा है ना, तो हमें सिद्ध क्या करना है कि इस संक्रिया का तत्समक अवयव एक्स है। एक्स क्या है आपका, सेट ए वन टू थ्री है। अच्छा, अब देखिए यहाँ तत्समक अवयव क्या है, एक्स है, तथा संक्रिया स्टार के लिए पी एक्स में केवल एक्स व्युत्क्रमणीय अवयव है। हाँ, तो देख लो यह एक्स जो है ना तत्समक अवयव क्यों हो रहा है, यहीं पे मैं बता दे रहा हूँ। अगर मैं फाई का ऑपरेशन कर दूं इस एक्स के साथ, एक्स मतलब समझ रहे हैं ना, इस सेट के साथ, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन जो होगा आपका फाई ही आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं वन के साथ कर दूं ऑपरेशन एक्स का, तो एक्स में एलिमेंट वन टू थ्री है, तो दोनों का इंटरसेक्शन, दोनों का इंटरसेक्शन, या वन टू थ्री भी लिख सकते हैं, दोनों का इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो हम क्या देख रहे हैं कि किसी अवयव का एक्स के साथ ऑपरेशन करने पे पुनः वही वही समुच्चय आ जा रहा है। एक्चुअल में इसके लिए तो वो अवयव ही है, लेकिन यह है खुद एक समुच्चय। तो हम लोग इसके कोई अवयव के साथ जब एक्स का ऑपरेशन कर रहे हैं तो फिर पुनः वही अवयव आ जा रहा है, देख रहे हैं ना जी। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं, इसलिए जो आपका तत्समक अवयव है, संक्रिया स्टार का तत्समक अवयव जो है, तत्समक अवयव वह क्या है आपका एक्स है, क्योंकि एक्स के साथ इसमें से किसी का भी ऑपरेशन करने पे पुनः वही अवयव आ जा रहा है, ठीक है। और तथा संक्रिया स्टार के लिए पीएक्स में केवल एक्स व्युत्क्रमणीय है। तो व्युत्क्रमणीय का मतलब कि इस एक्स के साथ अगर हम अगर हम इस पी एक्स के अवयव इसको लेकर, यानी एक्स के, ये भी एक्स ही है, एक्स ही है ना जी, तो अगर मैं इसका ऑपरेशन करता हूँ, अगर मैं यहाँ पे ऐसे दिखा दें कि समुच्चय वन टू थ्री यानी एक्स ऑपरेशन वन टू थ्री दोनों का ऑपरेशन कर देते हैं, तो इन इन दोनों का ऑपरेशन क्या होगा, दोनों का इंटरसेक्शन यानी वन टू थ्री आएगा। यानी कि हमें देख रहे हैं कि यहाँ तत्समक अवयव प्राप्त हो जा रहा है, तत्समक अवयव एक्स प्राप्त हो जा रहा है। तो हम लोग देख रहे हैं कि इस समुच्चय के साथ इसका ऑपरेशन करने पे हमें तत्समक अवयव प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ पे कह सकते हैं ना कि यह आपका व्युत्क्रमणीय अवयव है, तो यह किसका वैल्यू है, एक्स का ही वैल्यू है। यहाँ पे लिख सकते हैं कि अतः अतः पी एक्स में एक्स व्युत्क्रमणीय है और कोई होगा भी नहीं, अवयव है। देख लो, अगर पी एक्स में अगर कोई और एलिमेंट लेके किसी, है ना, और कोई एलिमेंट लेके ऑपरेशन करके देखेंगे तो कभी भी हमें तत्समक अवयव प्राप्त नहीं होगा, यानी कि यही केवल एक्स ही जो है आपका व्युत्क्रमणीय अवयव है। समझ रहे हैं ना। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, कह रहा है समुच्चय दिया है जिसका एलिमेंट वन टू थ्री फोर फाइव कहाँ तक है, एन तक है, से स्वयं तक के समस्त आच्छादक फलनों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए आच्छादक फलन की बात करें, स्वयं से यानी इसके द्वारा इसी में वन टू थ्री फोर ये कहाँ तक चल जाएगा, एन तक। इधर भी वन टू थ्री फोर ये कहाँ तक चल जाएगा, एन तक। तो हम लोग अगर बात करें इनके अवयवों को इस तरह से मिलान करने की, तो हम लोग कितने तरीके से मिला सकते हैं, कितने तरीके से ऐसे मिला सकते हैं हम लोग जितने अवयव होंगे उतने फैक्टोरियल तरीके से मिला सकते हैं। समझ गए ना। यानी कि अगर मैं आच्छादक फलनों की संख्या की बात करूं तो ऐसे एन फैक्टोरियल हो जाएगा। तो यहाँ लिख सकते हैं कि समुच्चय समुच्चय एक दो तीन कहाँ तक, एन तक है, से स्वयं तक, स्वयं तक के समस्त आच्छादक फलनों की संख्या, आच्छादक फलनों की संख्या क्या हो जाएगी आपके एन फैक्टोरियल के बराबर, क्योंकि हम लोग इसको एन फैक्टोरियल तरीके से एक दूसरे से मिलान कर सकते हैं, है ना, क्योंकि हमें पता है कि इन सभी अवयवों का, है ना, इसके सहप्रांत के सभी अवयवों का पूर्व प्रतिबिंब इसमें मिलना चाहिए। ठीक है, तो इसको कितने तरीके से मिला सकते हैं, एन फैक्टोरियल तरीके से मिला सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, ए ऑपरेशन बी कैसे डिफाइन है, मोड के अंदर ए माइनस बी तथा ए ऑपरेशन बी, ये दूसरा ऑपरेशन एफ दिया जो किससे डिफाइन है, ए से, और all a b belongs to किससे, रियल नंबर से, दोनों के लिए। जरा परिभाषित ये ऑपरेशन स्टार जो है R cross R to R पे डिफाइन है, ऑपरेशन ओ भी है R cross R to R पे डिफाइन है। इस पर विचार करना है हमें, ठीक, क्या विचार करना है, हमें दिखाना है कि ऑपरेशन स्टार जो है क्रम विनिमय है परंतु साहचर्य नहीं है, और अब ऑपरेशन ये जो ऑफ है यह साहचर्य है परंतु क्रम विनिमय नहीं है। चलिए देखते हैं, फिर बाद में पुनः जो कर उसके बारे में बात करेंगे। चलिए पहले हम लोग लेते हैं A operation B equal to mod A minus B for all A B belongs to किससे, रियल नंबर से। तो देखो ए बी रियल नंबर से मोड ए माइनस बी भी आपका रियल ही आएगा, तो ये तो आपका द्विआधारी संक्रिया तो है ही। चलिए अब हम लोग पहले क्रम विनिमय की बात करते हैं। क्रम विनिमय, तो क्रम विनिमय की बात करें तो क्रम विनिमय में हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि ए ऑपरेशन बी बराबर होना चाहिए बी ऑपरेशन ए के for all A B belongs to real. तो चलिए एल एच एस लेते हैं, ए ऑपरेशन बी, तो ये क्या होगा, मोड ए माइनस बी होगा, होगा ना जी। अच्छा आर एच एस जब इसका लोगे तो बी ऑपरेशन ए है, तो क्या हो जाएगा, मोड के अंदर बी माइनस ए जो कि मोड ए माइनस बी के बराबर होगा, क्योंकि मोड धनात्मक मान को, मान को धनात्मक कर देता है, है ना। मोड ए माइनस बी बराबर में है मोड बी माइनस ए। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि ए ऑपरेशन बी बराबर है बी ऑपरेशन ए के for A B belongs to R. इसलिए इसलिए संक्रिया स्टार क्रम विनिमय है, क्रम विनिमय है। चलिए अब साहचर्य के लिए बात कर लेते हैं। साहचर्य के लिए, तो साहचर्य के लिए हमें दिखाना होगा A operation B operation C बराबर A operation B operation C for all A B C belongs to R, ये हमें दिखाना होगा। तो चलिए एक एक करके देखते हैं हो रहा है कि नहीं। एल एच एस लेते हैं पहले, A operation B operation C, तो A operation B mod A minus B हो जाएगा और फिर ऑपरेशन है सी, तो इसका क्या आ जाएगा मोड ए माइनस बी और फिर माइनस मोड, ऐसे कर देंगे, समझ गए। चलिए अब आर एच एस लेते हैं, A operation B operation C, A operation B और सी का ऑपरेशन यानी कि हो जाएगा मोड बी माइनस सी, और इन दोनों का operation mod A minus mod B minus C mod, ऐसे ही ना होगा जी। चलिए तो ये इक्वल नहीं हो सकता है, ये इक्वल नहीं हो सकता है। आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है, आप एग्जाम्पल से भी यहाँ चेक कर सकते हैं। ए का वैल्यू वन, बी का वैल्यू थ्री ले लेते हैं और सी का वैल्यू सेवन लेके रख के देख लेते हैं। चलिए आप एल एच एस लेते हैं तो देखो ये आता ना, तो यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर हम लोग रख के देख लेते हैं A operation B operation C इसके बराबर होगा one mod one minus three mod फिर क्या आ जाएगा सेवन, यहाँ घटाएंगे माइनस टू तो प्लस का टू हो जाएगा, टू में से फाइव आ जाएगा, है ना जी। और A operation B operation C करके देख लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे क्या आएगा, तो ये आएगा वन थ्री सेवन, यहाँ पे घटेगा आपका फोर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएगा आपका थ्री, कभी इक्वल होगा नहीं ना होगा, तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि A operation B operation C not equal to A operation B operation C for all A B C belongs to किससे, A B C belongs to R. चलिए तो अतः यहाँ कह सकते हैं कि संक्रिया स्टार, संक्रिया स्टार साहचर्य नहीं है, साहचर्य नहीं है। समझ गए। चलिए चलिए अगला बात करते हैं हम लोग, जो था ए ऑपरेशन बी कैसे डिफाइन है, ए से, for all A B belongs to R. चलिए पहले क्रम विनिमय के लिए देखते हैं। तो क्रम विनिमय के लिए हमें दिखाना होगा कि ए ऑपरेशन बी बराबर है, ए ऑपरेशन बी बराबर है बी ऑपरेशन ए के for all A B belongs to R, यही ना। चलिए इसका एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में ए ऑपरेशन बी लेते हैं, ए और बी का ऑपरेशन ए से डिफाइन होगा। आर एच एस लेते हैं तो आर एच एस में है बी ऑपरेशन है, तो बी ऑपरेशन ए बी हो जाएगा, ये कभी बराबर होगा नहीं होगा। A operation B not equal to B operation A for all A B belongs to R. तो इसलिए कह सकते हैं कि संक्रिया, संक्रिया क्या है आपका। चलिए तो अब देखिए इसके हम लोग पहले क्रम विनिमय की बात करते हैं। क्रम विनिमय के लिए तो क्रम विनिमय के लिए दिखाना होगा ए ऑपरेशन बी बराबर में B operation A for all A B belongs to R. चलिए तो इसका एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में ए ऑपरेशन बी कैसे डिफाइन होगा, ए से, और आर एच एस में क्या है तो है आपका बी ऑपरेशन ए, कैसे डिफाइन होगा तो ये बी से हो जाएगा। पहला वाला लिखना है, है ना, ए ऑपरेशन बी कैसे डिफाइन है, ए से, पहले वाले आ जाना है। तो उसी तरह यहाँ भी इसका ऑपरेशन होगा तो पहला वाला आ जाएगा, तो दोनों इक्वल कहाँ है, A operation B not equal to B operation A for all A B belongs to R. इसलिए संक्रिया, संक्रिया जो आपकी जो संक्रिया ऑफ है वह क्या है, क्रम विनिमय नहीं है, क्रम विनिमय नहीं है। चलिए अब बात करते हैं साहचर्य के लिए। साहचर्य के लिए, इसी के साहचर्य के लिए तो साहचर्य में हमें दिखाना होगा A operation B operation C equal to A operation B operation C for all A B C belongs to R. ठीक है, चलिए तो हम इसका एल एच एस लेते हैं। A operation B operation C, A और बी का ऑपरेशन ए हो जाएगा और फिर operation C, A operation C क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा।
आर एच एस लेते हैं, A operation B operation C, A operation B और सी का ऑपरेशन बी हो जाएगा और ए और बी का ऑपरेशन ए हो जाएगा, तो दोनों सेम आ गया। इसलिए यहाँ लिख सकते हैं कि A operation B operation C बराबर में A operation B operation C for all A B C belongs to R. अतः संक्रिया जो आपकी संक्रिया है वह साहचर्य है, साहचर्य है। तो हमने साहचर्य दिखा दिया, समझ गए, क्रम विनिमय नहीं है लेकिन साहचर्य है। क्वेश्चन आगे कह रहा है कि पुनः सिद्ध कीजिए कि सभी A B C belongs to R के लिए A operation B operation, ये दूसरा ऑपरेशन है सी, इसके बराबर होगा। यदि ऐसा होता है तो हम कहते हैं कि संक्रिया स्टार संक्रिया ओ पर वितरित होती है। क्या संक्रिया ओ संक्रिया स्टार पर वितरित होगी? यानी कि यह ऑपरेशन यहाँ कर देना, यह ऑपरेशन यहाँ कर देना है, अपने उत्तर का औचित्य भी देना है। तो पहले हम लोग इसको सिद्ध कर लेते हैं, फिर हम लोग इसकी बात करेंगे, ठीक है। चलिए तो हम लोग बात करते हैं A operation B operation C, ये इसके एल एच एस की बात करते हैं। तो ए ऑपरेशन बी और सी का, इन दोनों का ऑपरेशन कैसे डिफाइन है, पहले वाले से, यानी कि इसका बी आ जाएगा, और इन दोनों का ऑपरेशन स्टार कैसे डिफाइन है, तो ये मोड के अंदर ए माइनस बी। चलिए अब आर एच एस लेते हैं, ए ऑपरेशन बी और फिर दूसरा ऑपरेशन है, फिर ए स्टार बी, ऐसे है ना जी, ए स्टार बी दिया है, ये ए स्टार सी होना चाहिए, आपको बुक में गलत दिया है, इसको सुधार दीजिएगा, यहाँ पे सी होना चाहिए था, ठीक है। चलिए चलिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसका ऑपरेशन क्या होगा, तो मोड के अंदर ए माइनस बी, ठीक है। अब इसका ऑपरेशन क्या होगा, मोड के अंदर ए माइनस सी। अब इन दोनों का ऑपरेशन फर्स्ट वाला आ जाएगा, तो आगे ना बराबर, तो इसलिए कह सकते हैं कि A operation B operation C equal to में है ए ऑपरेशन बी और फिर ऑपरेशन ए ऑपरेशन सी, ठीक है। For all A B C belongs to real, तो कह सकते हैं कि अतः अतः संक्रिया स्टार संक्रिया ऑफ पर वितरित है या वितरित होती है। अब पूछ रहा है कि क्या ऑफ संक्रिया जो है संक्रिया स्टार पर वितरित है, ये आपको बताना है। चलिए करके देखते हैं, यानी कि हमें दूसरे वाले के लिए दिखाना होगा, हमें दिखाना होगा संक्रिया स्टार संक्रिया संक्रिया ओ संक्रिया स्टार पर, संक्रिया स्टार पर वितरित होगी, यदि वितरित होगी, यदि क्या होना चाहिए, तो A operation B star C बराबर में हो किसके, ए ऑपरेशन बी स्टार यानी ए ऑपरेशन सी, ऐसे हो तब, है ना। चलिए तो इसका एल एच एस लेके देखो। चलिए तो कैसे डिफाइन होगा, ये आ जाएगा बी और सी का ऑपरेशन क्या होगा, मोड के अंदर बी माइनस सी, और इन दोनों का ऑपरेशन ए हो जाएगा। चलिए अब देखिए, अब इसका आर एच एस लेते हैं, A operation B star A operation C. चलिए इन दोनों का ऑपरेशन ए और इन दोनों का ऑपरेशन भी ए और इन दोनों का operation mod A minus A जो कि जीरो आ जाएगा। तो ये इक्वल है नहीं ना है, A operation B operation C not equal to A operation B operation A operation C. ठीक है, तो यहाँ कह सकते हैं कि संक्रिया ऑफ जो है, संक्रिया स्टार पर वितरित नहीं है। ठीक है, वितरित नहीं है। थोड़ा लंबा क्वेश्चन था। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पे इन करते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका भारती भवन रविकांत सर, भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर। और तीसरा है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in. और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।